हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BSc 3rd year में है उनके लिए 2022 में आने वाले क्वेश्चन लेके आए हम लोग। कि 2022 में आने वाले क्वेश्चन, मतलब इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस ला सकते हो। तो आप इन क्वेश्चनों को रट लेना है, जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, यूके के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, देखो, या फिर बिहार के किसी यूनिवर्सिटी से, तो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आप अपने देखो क्या करना है, आपको अपने बुक नोट्स गेस पेपर जो है अपने मार्केट से लाए हैं उसको क्या कर लेना है बेटा, उसको ओपन करना है और मैं जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उस पर टिक कर लेना है, ठीक है। तो उसके बाद एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप इन क्वेश्चनों को रट लेना जो जो आपके क्वेश्चन पेपर में मिले, जो आपको बता रहा हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं बॉटनी का सेकंड पेपर है, तो बॉटनी के सेकंड पेपर में आपको क्या क्या देखना है। बॉटनी के फर्स्ट पेपर पहले से अपलोड कर रखा है, केमिस्ट्री के, फिजिक्स के, जूलॉजी के, सारे मैंने अपलोड कर रखे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है प्ले लिस्ट का पूरा, ठीक है। वहां लिखा होगा BSc first year, second year, third year 2022 में आने वाले क्वेश्चन, उस पर टच करना इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर सारे देख सकते हैं। बीए वाले, बीकॉम वाले, bsc वाले, सारे छात्रों के लिए दे रखे हमने, तो वो जाके देख सकते हैं। देखो हमें क्या करना है, पहला क्वेश्चन है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर मतलब संरचना, मतलब न्यूक्लिक एसिड की संरचना के बारे में आपको याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है डीएनए एक अनुवंशिक पदार्थ है। कैसा है बेटा, डीएनए एक क्या है, अनुवंशिक पदार्थ है, उसके बारे में देख लेना है, ठीक है। डीएनए एक अनुवंशिक पदार्थ है, इसके बारे में आपको याद कर लेना है। उसके बाद में अनुवंशिक कोड मतलब जेनेटिक कोड किसे कहते हैं, तो जेनेटिक कोड के बारे में आपको याद कर लेना है। जेनेटिक कोड, ठीक है। जेनेटिक कोड क्या होता है, जेनेटिक कोड मोस्ट इंपोर्टेंट है। पांच प्रकार के जेनेटिक कोड होते हैं, पांच प्रकार के याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है देखो प्रोटीन संश्लेषण, इसको छोड़ देना। उसके बाद में नीचे हम जाएंगे, <clears throat> देखो नीचे हमें विटामिन के बारे में याद कर लेना है। विटामिन के जितने टाइप होते हैं, प्रकार, जितने प्रकार के विटामिन होते हैं, A B C D E H O और के, ये सबको याद कर लेना है, ठीक है। उनके स्रोतों को, ये बहुत जरूरी है। पॉली देखो प्रिक्योरिटिक कोशिका क्या होती है और पॉलीसेक्राइड्स के महत्व, ये आप देखेंगे, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट्स मोस्ट इंपोर्टेंट है। कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ये तो। देखो प्रोटीन संश्लेषण क्या है, प्रोटीन की संरचना और उनके प्रकार वर्गीकरण के बारे में याद करके जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और नीचे आपको पता है वाटसन और क्रिक ने एक मॉडल दिया था। वाटसन और क्रिक द्वारा एक मॉडल दिया गया था, जैसे डीएनए द्विगुण मॉडल भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो, तो इसको अच्छे तरीके से आप याद करेंगे, डबल हेक्सल डीएनए मॉडल। तो उसके बाद में ये आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है वाटसन क्रिक का मॉडल डीएनए, तो उसको आप याद करेंगे। एंजाइम के प्रकार को याद कर लेना, एंजाइम के कितने टाइप होते हैं वो। और ताला चाबी, देखो एक होता है ताला चाबी सिद्धांत, एक होता है प्रेरित जोड़ सिद्धांत। इन दोनों सिद्धांतों को अच्छे तरीके से रट लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जैविक प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं, इस क्वेश्चन को आपको देख के जाना है, रट के जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है 2022 के लिए। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग को याद करके जाएंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। जीन के अनुवंशिक विचारधारा के बारे में याद करके जाएंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। डीएनए आरएनए में अंतर को याद करके जाएंगे, डीएनए आरएनए में अंतर नोट करो फटाफट, ठीक है। न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर पूछता है, न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लियोटाइड में अंतर मोस्ट इंपोर्टेंट है।
उसके बाद में नीचे जाएंगे और ये मोस्ट पे लगाना, ये वाला, ठीक है, ये मोस्ट पे लगाना अनुलेखन, अनुलेखन को मोस्ट पे लगाना। और एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको एक दिन पहले या दो दिन पहले जो एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है वो दूंगा, ठीक है। आप ये हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग से, तो ये आल यूनिवर्सिटी के लिए है, आप ये, ये याद करिए। उसके बाद में मैं आपको क्या है यूनिवर्सिटी बाय यूनिवर्सिटी जो पेपर होता रहेगा उसका आप बना के देता रहूंगा। देखो यहाँ बोला गया एंजाइम गति, जो एंजाइम गतिकी है उसके बारे में याद कर लेना है। और ये कह सकते हैं गिब्स की मुक्त जो ऊर्जा अवधारणा है गिब्स की, उसको मुक्त ऊर्जा अवधारणा के बारे में देख लेना है, फ्री एनर्जी वाले में। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होता है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग मोस्ट इंपोर्टेंट है। को एंजाइम को याद कर लेना, को एंजाइम बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, ठीक है। एलोस्टिक एंजाइम क्या होता है इसके बारे में याद करके जाएंगे। एटीपी क्या होता है, एटीपी देखो ओवरलैपिंग जीन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ओवरलैपिंग जीन की परिभाषा के बारे में ये शॉर्ट में पूछेगा आपसे। उसके बाद में बायो फर्टिलाइजर क्या होता है, बायो फर्टिलाइजर के बारे में पढ़ लेना, ये भी शॉर्ट में पूछेगा, ठीक है। और चारगाफ के नियम के बारे में याद कर लेना, रूल चारगाफ। ट्रांसलेशन क्या होता है, ट्रांसलेशन मैंने ऊपर बता रखा है देखो, ठीक है। चलो ट्रांसलेशन देख लेना, ट्रांसलेशन के बारे में पढ़ के जाएंगे। और आरएनए की संरचना, आरएनए देखो दो प्रकार के सबसे ज्यादा पूछता है, एक पूछता है टीआरएनए, एक पूछता है एमआरएनए, इनके बारे में अच्छी तरीके से याद करके जाएंगे। <clears throat> उसके बाद में है हाउस कीपिंग जीन क्या होता है, तो हाउस कीपिंग जीन को याद करके जाएंगे, ठीक है। और दो संदेश वाहक के बारे में याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। रोटरी इसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। और देखो ये वाला मोस्ट इंपोर्टेंट है, plant tissue culture, plant tissue culture most important है। और जीवद्रव कल्चर, इसको भी आप देखेंगे, जैसे फोटो, फोटोप्लाज्म कल्चर बोलते हैं, इसको आप याद करके जाएंगे। और ये क्वेश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी मैं ऊपर दे चुका हूँ, तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है। और वन जीन वन, देखो वन जीन और वन एंजाइम, इसके बारे में भी हम आपको बता सकता हूँ। हाइपरथाइसिस के बारे में ऊपर पहले बता चुका, ये क्वेश्चन देख लेना एक बार, वन जीन वन एंजाइम के बारे में, ठीक है। विभाजित जीन किसे कहते हैं, विभाजित जीन के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे हम स्लिट जीन बोलते हैं। और उसके बाद में हम जाएंगे, देखो यहाँ आपको याद करना पड़ेगा एनिमल हार्मोन्स के बारे में, एनिमल हार्मोन को याद कर लेना, ठीक है। पादप हार्मोन, पादप हार्मोन दो प्रकार के होते हैं, आपको पता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है वो दो ही होते हैं, एक होता है ऑक्सी ऑक्सीजन और एक होता है जिब्रेलिन, और एक एथाइलिन भी आता है। तो इथाइलिन साथ में इथाइलिन को भी याद कर लेना, क्योंकि वो मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये तीन जो हार्मोन है वो पादप को ग्रोथ हार्मोन कहलाते हैं, तो ये ग्रोथ हार्मोन को अच्छे तरीके से देख लेना है। बाकी यहाँ कुछ और मत देखना, कोई जरूरत नहीं है देखने की, बस इतने ही क्वेश्चन याद करके आप 85% प्लस ले आओगे, तो 85% प्लस यहीं से मिलेगा आपको, कुछ भी नहीं देखना है बाहर। तो ये क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से रट लेंगे। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसके थर्ड पेपर को लेके आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.